नमस्कार, आज हमारे साथ मौजूद हैं देश के जाने माने अंक ज्योतिषी और body language expert doctor कुमार गणेश। कुमार जी, आपका citylive में हार्दिक स्वागत है।
जय श्री राम।
सबसे पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि राजनीति और धर्म क्या दोनों एक दूसरे के प्रेरक हैं, परस्पर एक दूसरे के विपरीत हैं या साथ में हैं?
राजनीति और धर्म का जहाँ तक सामंजस्य का सवाल है, तो ये बात सबसे बड़े रूप में देखनी चाहिए कि धर्म जो है वो राजनीति का बहुत बड़ा अवयव है और राजनीति जो है वो धर्म पर अवलंबित रहती है। ये बात कहना कि राजनीति और धर्म दोनों में कोई सामंजस्य नहीं है, कोई इनके बीच तालमेल नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। इस बात को यूँ समझना चाहिए कि जो राजनीति है वो धर्म विहीन अगर हो जाए तो वो विधवा की भांति होती है कि जो जी भले ही ले, गुजारा भले ही कर ले, लेकिन उसका श्रृंगार जो है वो लुट जाता है। राजनीति धर्म की अनुपस्थिति में पथभ्रष्ट हो जाती है और धर्म राजनीति के सहयोग के बिना पंगु होकर रह जाता है। इसलिए मूल बात तो जो है वो ये है कि धर्म और राजनीति दोनों एक दूसरे के साथ रहकर समाज को और देश को सही ढंग से दिशा निर्देश दे सकते हैं।
कुमार जी, जैसा कि आपने कहा कि साथ रहना बहुत ज़रूरी है, चाहे राजनीति और धर्म की बात करें, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें, हमारे देश की बात करें, तो यहाँ पर राजनीति ने धर्म को सिर्फ एक उपयोगिता की चीज़ मान लिया है और कहीं ना कहीं जब चुनाव होते हैं तो उन्हें वो उपयोग धर्म का नाम पे वोट बटोरने का काम करती है। लेकिन क्या धरातल पे स्थिति है?
ये जो वोट बैंक की राजनीति है, इसकी कई विडंबनाएं हैं और ये सबसे बड़ी विडंबना जो है भारत के लोकतांत्रिक स्वरूप में देखने को मिलती है। धर्म को राजनीति ने, मतलब राजनीतिक लोगों ने अपना एक औजार बनाया है। यही चीज हमारे देश और समाज के लिए, हमारा देश मतलब जो सांस्कृतिक देश है, राष्ट्र है हमारा, न कि भौगोलिक राष्ट्र, यानी जहाँ जहाँ सनातन संस्कृति है और विशेषकर जो भौगोलिक राष्ट्र है उसमें भी ये सबसे बड़ी विध्वंसक स्थिति यही है। और इससे मुक्ति पाने का एक ही रास्ता है कि धर्म के प्रति सद्भाव हो राजनीतिक लोगों में, धर्म के प्रति सम्मान और आस्था वास्तविक रूप में हो, न कि उसको एक काम लिया और फेंक दिया, यानी कि यूज एंड थ्रो की स्थिति नहीं हो कि वोट लेने का वक्त हो तब तो सर पे चढ़ाए और उसके बाद में ये भी भूल जाए कि फला मठ में फला जो मंदिर है या फला जो धार्मिक संस्थान है वहाँ पर गतिविधियाँ भी 400 साल 200 साल बाद में किसी वजह से खंडित हो गई हैं। यहाँ तक कि हमारे यहाँ तो ये देखने में आता है, इतने निष्ठुर निर्मम हो जाते हैं राजनीतिक व्यक्ति धर्म की संस्थान की मान्यता और मर्यादा और गरिमा के मामले में कि वे लोग अपने ही दरबार में चाहते हैं कि धर्म के उच्च जन जो हैं, धर्म के जो विशिष्ट जन हैं वे उनके यहाँ आए और अच्छे शब्द में अगर कहें तो हाजिरी दे, ये हाजिरी लेने की प्रवृत्ति, जबकि होना यह चाहिए कि उन्हें धार्मिक संस्था में जाना चाहिए। इस बात को अड़चन में क्यों लिया जाता है कि सब हमारा देश तो सेक्युलर है। अरे भाई, सेक्युलर का मतलब क्या होता है? सेक्युलर का मतलब पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष थोड़ा ही है, क्योंकि कोई भी समाज धर्म निरपेक्ष होकर जी नहीं सकता, कल्याणकारी स्वरूप नहीं ले सकता। धर्म सापेक्ष होकर ही चाहे कोई भी समाज हो तो तभी उसका कल्याण है। पंथ निरपेक्षता वो एक अलग बात है।
कुमार जी, धर्म की जहाँ तक बात की, अगर हम दूसरे धर्मों की बात करें या हिंदू धर्म यानी कि जो सनातन धर्म है उसकी बात करें, तो क्या आपको ऐसा लगता है कि जब हम हिंदू होने की या भगवाकरण की बात करते हैं तो हम आतंकी कहलाते हैं, और वहीं दूसरा अगर हम दूसरे कौम की बात करें तो देशभक्त हो जाते हैं? आपकी क्या सोच है?
दीपक भाई, इस बात को यूँ लिया जाना चाहिए कि एक आदमी के पास में दस रुपया है और वो बाजार जाता है और उसमें से पाँच छः सात आठ रुपया भी खर्च कर देता है तो वो डायरी में नोट करता है कि उसने आज सात रुपये आठ रुपये नौ रुपये खर्च किए। और एक आदमी के पास में दस हज़ार रुपये और अगर वो दस रुपया भी खर्च कर देता तो उसके लिए मायने नहीं रहता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि एकमात्र सनातन धर्म को अगर हम छोड़ दें तो बाकी सारे के सारे जो धर्म है, असल वे धर्म नहीं है, वे संप्रदाय हैं, पंथ हैं। पहले तो इसे समझना पड़ेगा। और वे सब के सब किसी व्यक्ति विशेष या व्यक्तियों के समूह और साथ ही साथ में किसी पुस्तक विशेष में कैद हैं। वे उस दायरे के बाहर चलने की सोच भी नहीं सकते, चलना तो बहुत दूर की बात है। तो ऐसे में क्या होता है कि वे जीवन शैली नहीं बन पाए, जबकि सनातन धर्म जो है वो अपने आप में आगे जाकर के हिंदुत्व की एक विशिष्ट शैली के रूप में। और एक बात ध्यान दिए जाने वाली है कि आज जिस हम आईसिस की बात कर रहे हैं, आईएसआईएस की बात कर रहे हैं, और जो पूरे विश्व में एक समतावाद और मानवतावाद के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुका है, जो सीरिया से पैदा हुआ और पता नहीं कहाँ कहाँ चल रहा है, तो इस चीज़ को यूँ देखा जाना चाहिए कि भाई ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये एक बंधे हुए तालाबों में से पैदा हुई बदबू का नतीजा है। सनातन धर्म तो निरंतर प्रवाहमान सागर की तरफ बढ़ने वाले झरने और नदी का स्वरूप है भाई। इसमें तो एक निरंतर जाज्वल्यमान स्वच्छता रहती है। इसीलिए सनातन धर्म जो है वो सनातन है और सनातन रहेगा। यहाँ कोई वैशिष्ट्य का पूर्वाग्रह नहीं है कि सनातन रहेगा। चूंकि मैं सनातन धर्म का एक अकिंचन प्राणी हूं तो कह रहा हूं, ऐसी बात नहीं है। ये जीवन शैलियों का संघर्ष है जो आज विश्व में है, और इसलिए जीवन शैलियों के संघर्ष में, पंथों के संघर्ष में अगर कोई मुक्ति दिला सकता है तो वो धर्म ही है। और विश्व में सिर्फ एक ही धर्म है, मैं फिर दोहरा रहा हूं, और वो है सनातन धर्म। शेष पंथ हैं, संप्रदाय हैं।
जैसे कि आपने संप्रदाय और पंथ की बात की, वहीं आपने ये भी कहा कि जो सनातन धर्म है वो शुद्ध नदी और उस तालाब की तरह बहते हुए झरने की तरह है, तो उस झरने को, उस बहती हुई नदी को हमारे राजनेता जो हैं वही खराब करने में लगे हुए हैं। आप इसके बारे में किस तरह से कहना चाहेंगे?
देखिए, अगर एक साफ झरना नदी के रूप में समंदर की तरफ जा रहा है और उसमें दो आदमी जो कीचड़ में सने हुए वे नहा लिए एक जगह, फिर थोड़ा आगे जाने पर सौ लोग और नहा लिए कीचड़ में सने हुए, उनका कीचड़ तो साफ हो ही जाता है, लेकिन उस कीचड़ के बाद भी वो नदी का पानी अशुद्ध नहीं होता है। ये राजनीतिक लोग जो है ना, जिन पर ठप्पा चाहे कोई लगा हो, क्यों? क्योंकि इस हमाम में सब नंगे हैं। अब ये अपना मैल धो लेते हैं धर्म में। इनकी नज़र में ये होता है कि हमने होशियारी बरती और हमने धर्म को यूज किया है, काम लिया है। लेकिन ये लोग इतना नहीं जानते कि सनातन धर्म एक सनातन प्रवाहमान है। तो उस सनातन प्रवाह में भला कोई भी कितना ही अपना मैल धोए, वो मैला थोड़ी होगा। क्योंकि देखिए, मैलापन वहां पैदा होता है जहां स्थिरता हो। कहते हैं ना, ठहरा हुआ पानी तो बदबू ही मारता है, और यहां ठहरने की बात ही नहीं है। इसीलिए ध्यान दीजिएगा, सनातन धर्म में क्या है। सनातन धर्म में सबसे पहले नास्तिक उसे कहा गया था कि जो ईश्वर को नहीं मानता था, लेकिन उस पर कौन सा रूप, जो वेदों को नहीं मानता है वो हमारे यहाँ नास्तिक कहा गया, और जो वेदों को मानता वो आस्तिक कहा गया। लेकिन बाद में क्या हुआ, इसका स्वरूप परिवर्तन क्या हुआ, आज नास्तिक उसे कहा जाता है जो सिर्फ और सिर्फ इस रूप में कि ईश्वर को नहीं मानता है। और आस्तिक किसे कहते हैं? जो ईश्वर को मानता है। तो इस परिधि में वेदों को मानने वाले भी आए और वेद नहीं मानने वाले भी आए। एकमात्र हमारा भारतीय परिप्रेक्ष्य ऐसा है, सनातन परिप्रेक्ष्य ऐसा है, हमारा राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य भारत के संदर्भ में ऐसा है कि यहाँ सात हमारे दर्शन हैं और सात में से छह के छह दर्शन नास्तिक दर्शन है। एकमात्र सनातन दर्शन जिसको हिंदू दर्शन कहा जाता है वो आस्तिक दर्शन है। क्या ये बहुत विचित्र बात नहीं है कि इसके बाद भी एकमात्र वही आस्तिक दर्शन जो है, सनातन दर्शन, वो समस्त पंथों के लिए एक ऑक्सीजन का काम कर रहा है।
चलते चलते कुमार जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि राजनीति के लोगों को और दूसरे जो देश की हमारी जनता है उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
दीपक भाई, कई बार कुछ राजनेताओं के comment आते हैं, कुछ बात होती है तो कई लोग कहते हैं कि नहीं, इनको ऐसी राजनीति नहीं करनी चाहिए। मैं ये बात नहीं मानता। मैं तो सीधी सी बात कहता हूँ, भैया राजनेता तो राजनीति तो करेंगे, कोई फुटबॉल थोड़े खेलेंगे ना। राजनेता है, राजनीति करने हैं, राजनीति करेंगे और करें, खुल के करें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन राजनीति करने में और राष्ट्रद्रोह नीति करने में अंतर पर्याप्त रूप से है और इसे समझ के रहना चाहिए। पारस्परिक राजनीतिक मतभेद इस देश में क्या किसी भी लोकतंत्र में शिरोधार्य है, लेकिन राजनीतिक मतभेदों की आड़ में और उसके वेश में अगर राष्ट्रद्रोही तत्वों का समर्थन किया जाएगा तो न धर्म बचेगा, न राष्ट्र बचेगा, न राज्य बचेगा, न नीति बचेगी। और जब ये कुछ बचेंगे ही नहीं तो आप और हम बच करके क्या कर लेंगे? जीवन विनष्ट हो जाता है उनका जिनका राष्ट्रीय स्वरूप नष्ट हो जाता है।
ये बात हमें धारण करके रखनी है अपने हृदय में बड़ी गंभीरता से। और यही कहना चाहूँगा, चाहे धर्म से जुड़े लोग हों, चाहे राजनीति से जुड़े लोग हों, और चाहे समाज के किसी भी तबके के लोग हों, यही कहूँगा कि राष्ट्र देवो भव। अगर राष्ट्र है तो हम हैं, बाकी क्या गम है।
ये थे कुमार गणेश, जिन्होंने हमें बताया कि धर्म के बारे में, राजनीति के बारे में और सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रभक्ति के बारे में। तो आप भी अपनी राष्ट्रभक्ति बनाए रखें। जय हिंद, नमस्कार।